नमस्कार, मैं हूँ ज्ञानेंद्र शुक्ला। अमेरिकी दौरे पर पहुँचे कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने वाशिंगटन डीसी में नेशनल प्रेस क्लब में एक सवाल के जवाब में जो कहा, उसने मानो विवादों का पिटारा ही खोल दिया। दरअसल केरल में इंडियन मुस्लिम लीग के साथ कांग्रेस के गठबंधन के बारे में सवाल किया गया था। राहुल गांधी ने गठबंधन का बचाव करते हुए कहा कि मुस्लिम लीग पूरी तरह से धर्मनिरपेक्ष यानी सेकुलर पार्टी है, जिसमें कुछ भी नॉन सेकुलर नहीं है।
Muslim, Muslim League is a completely secular party.
Right, right.
There's nothing, uh, there's nothing non-secular about the Muslim League.
इस बयान के सामने आते ही बीजेपी ने जबरदस्त पलटवार किया। केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू ने राहुल गांधी के बयान को दुर्भाग्यपूर्ण बताया तो बीजेपी आईटी सेल के हेड अमित मालवीय ने राहुल गांधी पर निशाना साधते हुए ट्वीट करके कहा कि जिन्ना की मुस्लिम लीग, जो पार्टी धार्मिक आधार पर भारत के बंटवारे के लिए जिम्मेदार थी, वो राहुल गांधी के मुताबिक सेकुलर पार्टी है। वायनाड में स्वीकारता बनाए रखने के लिए यह उनकी मजबूरी है, यह अमित मालवीय ने ट्वीट किया। यूपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने कहा कि विदेशी धरती पर जाकर इस तरह की बयानबाजी को कभी भी देश के लोग स्वीकार नहीं करेंगे। अब जब राहुल गांधी के बयान को लेकर खासा हंगामा मच गया है, बयानों के तीर छोड़े जा रहे हैं, जबरदस्त आलोचना की जा रही है, मजम्मत की जा रही है, तो यह जानना जरूरी हो जाता है कि आखिर मुस्लिम लीग है क्या, देश के बंटवारे के खलनायक मोहम्मद अली जिन्ना की मुस्लिम लीग से इसके क्या संबंध हैं। दरअसल देश के बंटवारे के कुछ समय बाद ही ऑल इंडिया मुस्लिम लीग उसको भंग कर दिया गया था, लेकिन इसके कुछ ही वक्त बाद तत्कालीन पश्चिमी पाकिस्तान यानी जो आज का पाकिस्तान है, उसमें मुस्लिम लीग और पूर्वी पाकिस्तान जो आज के दिन का, आज के दौर का बांग्लादेश है, यहां पर आल पाकिस्तान आवामी मुस्लिम लीग ने उसकी जगह ले ली। इसी तरह भारत में इसकी जगह इंडियन मुस्लिम, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग ने ली। गौरतलब है कि भारत में मुस्लिम लीग को फिर से खड़ी करने का बीड़ा उठाया मोहम्मद इस्माइल ने, जो जिन्ना की मुस्लिम लीग के नेता रहे। इन्होंने इसके बाबत 10 मार्च 1948 को आजादी के एक साल बाद मद्रास यानी चेन्नई में एक बैठक बुलाई, जिसमें पूर्ववर्ती मुस्लिम लीग के 33 से ज्यादा नेता शामिल हुए। तब इस्माइल के कुछ सहयोगियों ने ही मुस्लिम लीग के पुनर्संगठित किए जाने के फैसले का विरोध किया। यहां तक कि भारत के प्रधानमंत्री उस वक्त के और भारत के सबसे बड़े सेकुलर नेता माने जाने वाले जवाहरलाल नेहरू ने भी भारत में मुस्लिम लीग को पुनर्जीवित किए जाने का विरोध किया था, उसकी मुखालिफत की थी। उन्होंने तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन से यहां तक कहा था कि वो मोहम्मद इस्माइल को मुस्लिम लीग के पुनर्गठन के विचार को छोड़ने के लिए समझाएं, सलाह दें। उनका विचार था कि भारतीय मुसलमानों को मुस्लिम लीग जैसी राजनीतिक पार्टियों की कतई जरूरत नहीं है। ये जवाहरलाल नेहरू का विचार था। लेकिन तमाम अवरोधों, अड़चनों के बावजूद 1 सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन को इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग औपचारिक तौर से अस्तित्व में आ गई। ये चुनाव आयोग से मान्यता प्राप्त रजिस्टर्ड पार्टी है। इस पार्टी के नेता इसके सेकुलर होने का दावा जरूर करते हैं। इस पार्टी की मुख्य मौजूदगी और इसकी जड़ें तो केरल में हैं, लेकिन तमिलनाडु और महाराष्ट्र जैसे राज्यों में भी इसका खासा प्रभाव देखा गया है। 2012 के में नागपुर नगर निगम में अपनी सत्ता बरकरार रखने के लिए बीजेपी ने भी आईयूएमएल यानी इसी मुस्लिम लीग के दो पार्षदों का समर्थन लेने से संकोच नहीं किया था। कांग्रेस इसी को लेकर हमलावर भी है। केरल में ओमन चांडी के नेतृत्व वाली कांग्रेस सरकार में यह पार्टी शामिल रही थी यूडीएफ में। इसके कई नेता सरकार में मंत्री भी बने। पार्टी ने 2021 का केरल का विधानसभा चुनाव भी कांग्रेस के साथ मिलकर लड़ा था। केरल की मौजूदा जो विधानसभा है इसमें इसके, इस मुस्लिम लीग के 15 विधायक इसमें शामिल हैं। आजादी के बाद सिर्फ उन्नीस सौ सत्तावन का आम चुनाव अपवाद मान लें, जब इसका कोई भी प्रत्याशी चुनाव नहीं जीत सका था। उसके अलावा हर चुनाव में इस पार्टी के दो या दो से कहीं ज्यादा सांसद रहे हैं। मौजूदा संसद की बात की जाए तो यहां भी इसके 4 सदस्य हैं। यहां पर गौर करने की बात है कि कांग्रेस ने केरल में 2019 का जो लोकसभा का चुनाव था इंडियन मुस्लिम यूनियन मुस्लिम लीग के साथ गठबंधन करके लड़ा। यहीं की वायनाड सीट से राहुल गांधी ने संसद की का चुनाव जीता था, लेकिन मोदी सरनेम पर टिप्पणी के बाद कानूनी जब प्रक्रिया चली तो उसमें उनकी संसद सदस्यता छिन गई। बहरहाल विदेशी धरती पर दिए गए राहुल गांधी के इस बयान से बखेड़ा जरूर खड़ा हो गया है, क्योंकि इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग को सेकुलर बताने की दलील और दावे भले ही कितने किए जा रहे हों, लेकिन इस ऐतिहासिक हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि आईयूएमएल यानी इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग की जड़ें जिन्ना की मुस्लिम लीग पार्टी में ही हैं। उत्तर प्रदेश की तमाम बड़ी और अहम खबरों के लिए आप बने रहिए पीटीसी न्यूज उत्तर प्रदेश के साथ। नमस्कार।